नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। अब हम ग्रंथालय एवं सूचना विज्ञान के ई संसाधन के भाग तीन के विषय पर चर्चा करेंगे। ई संसाधनों के प्रबंध की प्रक्रिया निम्न प्रकार से कर सकते हैं। सबसे पहली प्रक्रिया है चयन, जो सबसे महत्वपूर्ण है। ई संसाधनों का चयन निम्नलिखित किसी भी विधि से हो सकता है। अज्ञात, संयोगवश उपयोगी तथा लाभकारी सामग्री का इंटरनेट पर साइटें खोलते समय अचानक ज्ञान होना, संकाय की अनुशंसा पर ग्रंथ अन्य ग्रंथालयों द्वारा उपलब्ध इलेक्ट्रॉनिक पत्रिकाओं की समीक्षा करते समय प्रकाशकों के विज्ञापन। चयन में हमने बात की अज्ञात, संयोगवश उपयोगी तथा लाभकारी सामग्री का इंटरनेट पर साइटें खोलते समय अचानक ज्ञान होना। हम देखते हैं कि जब हम इंटरनेट पर काम कर रहे होते हैं, इंटरनेट पर कुछ एक्सेस कर रहे होते हैं, इंटरनेट पर कुछ सर्च कर रहे होते हैं, तो संयोगवश हमें कुछ ऐसी साइट्स, ऐसी वेबसाइट्स या ऐसे इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों का ज्ञान हो जाता है जो जिनको लगता है कि यह यह सामग्री तो हमारी लाइब्रेरी के लिए या हमारी लाइब्रेरी यूज़र्स के लिए या हमारे संस्थान के लिए बड़ी उपयोगी है। तो हमें चयन का एक माध्यम ऐसे भी प्राप्त हो सकता है। शंकाय की, संकाय की अनुशंसा पर जो हमारी फैकल्टीज़ हैं, जो हमारे टीचर्स हैं, जो हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, उनमें जो स्कॉलर्स हैं, जो विद्वान लोग हैं, उनकी रिकमेंडेशन पर, उनकी अनुशंसा पर भी हम इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों का चयन करते हैं। हम जब कभी अन्य ग्रंथालयों का विज़िट करते हैं, किसी लाइब्रेरी में जाते हैं, तो हम वहाँ देखते हैं कि कौन-कौन सी पत्र पत्रिकाएँ इस लाइब्रेरी द्वारा सब्सक्राइब्ड की गई हैं इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में। तो जब हमें वहाँ जाकर यह ज्ञान होता है, यह भान होता है कि यह पर्टिकुलर सामग्री हमारी लाइब्रेरी के लिए उपयोगी हो सकती है, तब भी हम उस सूचना को अपनी लाइब्रेरी में चयनित करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। प्रकाशकों के विज्ञापन, विज्ञापन जैसा कि हम देखते हैं न्यूज़पेपर्स में या इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी प्रकाशन आजकल वेबसाइट पर उपलब्ध होते हैं। किसी वेबसाइट को हम सर्च करते हैं, विजिट करते हैं, देखते हैं, तो उसके साथ प्रकाशकों के विज्ञापन भी आते हैं कि वह किस प्रकार की इलेक्ट्रॉनिक सामग्री को उपलब्ध करा रहे हैं।
दूसरा, ई संसाधनों के प्रबंध में अधिग्रहण की बात होती है। अधिग्रहण का अर्थ है कि ग्रंथालय स्वामित्व के लिए मुद्रित संसाधनों को खरीदते हैं, परंतु इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों के लिए ग्रंथालय पहुँच के अधिकारों के लिए लाइसेंस को केवल प्राप्त करते हैं। ई संसाधनों के अधिग्रहण में निम्नलिखित महत्वपूर्ण गतिविधियाँ शामिल हैं। पहले इसको समझ लेते हैं अधिग्रहण क्या है। अधिग्रहण में बात करी कि ग्रंथालय स्वामित्व के लिए मुद्रित संसाधनों को खरीदते हैं। मुद्रित यानी जो चीज़ें पब्लिश्ड हैं, भौतिक स्वरूप में हैं, हम उन ग्रंथालय उनको क्या करते हैं, खरीदते हैं। परंतु इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों की जब बात होती है तो इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों के लिए हमें उनका एक्सेस चाहिए होता है। एक्सेस में, एक्सेस का अर्थ है कि हम उनको कैसे प्रयोग में लाएँ, उसके लिए हमें एक लाइसेंस की आवश्यकता होती है। तो उस अधिग्रहण को, उस एक्सेस को प्राप्त करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण गतिविधियाँ शामिल होती हैं, कुछ शर्तें होती हैं, कुछ तरीके होते हैं जिन पर हम बात करेंगे। जैसे कि शुल्क निर्धारित करना, यानी उसका कॉस्ट, उसकी प्राइस को निर्धारित करना, विक्रेता के साथ मोलभाव करना, लाइसेंस के समझौते को पूरा करना। तो सब तीन महत्वपूर्ण बिंदु हैं। पहले तो शुल्क निर्धारित करना। शुल्क निर्धारित का अर्थ क्या है कि अगर विक्रेता आपको कोई डेटाबेस, कोई जर्नल, कोई मैगजीन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जो अवेलेबल है, ई संसाधन के रूप में है, तो उसका हम शुल्क निर्धारित कर सकते हैं। विक्रेता के साथ मोलभाव कर सकते हैं। अगर उसने कोई भी डेटाबेस, कल्पना कीजिए कि कोई भी डेटाबेस उसने एक हज़ार रुपये का ऑफ़र किया है, तो हम उसके साथ मोल भाव कर सकते हैं कि नहीं, एक हज़ार का नहीं, आप इसको और कम उसका प्राइस, इसका कॉस्ट लगाइए। तो यह भी लाइब्रेरी इस विषय पर भी काम करती है। और लाइसेंस के समझौते को पूरा करना, लाइसेंस के जो समझौते होते हैं, जो कुछ नियम शर्तें होती हैं, उनके समझौतों को पूरा करना, उनको एक एक चीज़ को पढ़ना कि कौन सी शर्त हमारी लाइब्रेरी के लिए, हमारे इंस्टीट्यूशन के लिए उपयोगी है या नहीं है, कोई कानूनी पेच तो ऐसा नहीं फंस सकता है। तो इस विषय पर भी हमें चर्चा करनी होती है, ध्यान रखना होता है। धनराशि का आवंटन, कितना धनराशि ई संसाधनों पर आवंटित करना है, इस पर भी हमें ध्यान रखना होता है। आदेश भेजना, आदेश भेजना का अर्थ है कि जब ई संसाधनों का चयन हो जाता है, उनका अधिग्रहण की प्रक्रिया में जब हम आगे बढ़ने की चेष्टा करते हैं, तो हमें आदेश भेजना होता है, यानी ऑर्डर भेजना होता है, जिसको वर्क ऑर्डर भी कह सकते हैं। ऑर्डर भेजना होता है। ऑर्डर भेजने के बाद हम यह तय करते हैं कि जांच करके यह प्रमाणित भी करते हैं कि शीर्षक सहज अभिगम्य है अथवा नहीं है।
शीर्षक सहज अभिगम्य का अर्थ क्या है कि जो भी ई संसाधन, जो भी ई मटेरियल, इलेक्ट्रॉनिक आइटम आपने अपनी लाइब्रेरी के लिए सब्सक्राइब किया है, जिसके लिए आप पैसा देने जा रहे हैं, तो वह सहज रूप से एक्सेसिबल है कि नहीं है, उसको एक्सेस किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है, उसको पढ़ा जा सकता है कि नहीं पढ़ा जा सकता है, उसमें कुछ समस्याएँ तो नहीं आ रही हैं। यदि समस्याएँ आ रही हैं तो तुरंत विक्रेता को सूचना संप्रेषित करना होता है। इसके पश्चात क्या है, भुगतान के लिए बीजकों की प्रक्रिया। जब अधिग्रहण, चयन और अधिग्रहण की प्रक्रिया से हम गुजरते हैं, बहुत सारे बिंदुओं पर हम काम कर चुके होते हैं, उसके पश्चात क्या होता है, जब हम ये देख लेते हैं कि अभिगम्य उपलब्ध है कि नहीं है, सहज अभिगम्य है कि नहीं है, बहुत सारे लाइब्रेरी यूजर्स से यह तय करवाते हैं, सुनिश्चित करवाते हैं कि आप देखिए कि आपके लिए सहजता से उपलब्ध है कि नहीं है। इसके पश्चात हम आगे की प्रक्रिया में उसके इनवॉइस, उसके बीजक को, उसके बिल की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं और उसके बिल का भुगतान करने के लिए संबंधित विभाग को भेज देते हैं। ई संसाधनों के प्रबंधन में कर्मचारी का बड़ा रोल होता है, बड़ा उनका रोल प्ले होता है। जैसे ग्रंथालय को यह निर्णय लेना होता है कि ई संसाधन या ई संसाधनों के अधिग्रहण का कार्य संपादन सामान्य नियमित कर्मचारी करेंगे अथवा इलेक्ट्रॉनिक प्रारूपों के साथ व्यवहार करने में विशेषज्ञ कर्मचारी निष्पादित करेंगे। ग्रंथालय को यह सुनिश्चित करना होता है कि ई संसाधनों को कौन के कर, कौन से कर्मचारी इस पर काम करेंगे, कैसे सुविधाएँ उपलब्ध कराएँगे, क्या वह कर्मचारी विशेषज्ञ कर्मचारी हैं जिनको पहले से ही इलेक्ट्रॉनिक सामग्री की जानकारी है, यह उन या इलेक्ट्रॉनिक सामग्री के विषय में उनको दक्षता है। अगर सामान्य कर्मचारी हैं तो उनको क्या ट्रेनिंग की आवश्यकता है, और यदि विशेषज्ञ कर्मचारी हैं तो उनको क्या यह कार्य दिया जा सकता है। तो यह ग्रंथालय सुनिश्चित करता है। ई संसाधनों को खरीदने के उद्देश्य से लाइसेंस प्रक्रिया में कुशल तथा इलेक्ट्रॉनिक प्रारूपों के साथ परिचित कर्मचारियों की आवश्यकता होती है। जब हम ई संसाधनों को खरीद रहे होते हैं तो लाइसेंस की प्रक्रिया में जो स्किल्ड लोग हैं, जो कुशल लोग हैं, जो कुशल कर्मचारी हैं, उनको भी उसमें इन्वॉल्व करना होता है, क्योंकि उनको उनकी बारीकियां पता होती हैं।
लाइसेंस की बात करते हैं। सब प्रबंधन का एक सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण पहलू है लाइसेंस। सामान्यतः ग्रंथालय एवं प्रकाशक के बीच एक लिखित अनुबंध पत्र या समझौता है। लाइसेंस क्या है? लाइसेंस है एक लिखित अनुबंध पत्र या समझौता। किसके बीच में होता है? प्रकाशक और ग्रंथालय के बीच में। इस अनुबंध पत्र में विभिन्न पहलू होते हैं, जैसे भुगतान की गणना करने की विधियाँ, उपयोक्ताओं, पुराने लेखों के संग्रह का अधिकार आदि। इसी के साथ एक और महत्वपूर्ण पहलू है प्रबंधन का, वह है बजट। ई संसाधनों को प्राप्त करने के लिए ग्रंथालय प्रायः अलग से बजट रखते हैं। ई संसाधनों का जो स्वरूप सामने आया है, इसके लिए ग्रंथालयों ने एक अलग से कदम उठाया है। वह क्या है कि बजटिंग जब करते हैं, बजट अलोकेशन जब करते हैं ग्रंथालय पुस्तकों के लिए, भौतिक पुस्तकों के लिए, ई संसाधनों के लिए, तो ई संसाधनों के लिए पुस्तकों ने अलग से ही एक बजट का हेड निर्धारित किया है, एक जिसमें ई संसाधनों के विषय में, ई संसाधनों को खरीदने में या सब्सक्राइब करने के लिए ही उस बजट का प्रयोग होता है। प्रसूचीकरण, ई संसाधनों को सूचीबद्ध कर करके उनके विवरणों को ग्रंथालय के ओपेक में शामिल करते हैं। इसको वेबसाइट पर भी उपलब्ध कराया जा, जा सकता है। इसका अर्थ क्या है? प्रसूचीकरण का अर्थ क्या है? प्रसूचीकरण का अर्थ है कि लिस्टिंग करना। जो भी ई संसाधन यदि यदि आपने खरीदे हैं या फिर आपने सब्सक्राइब किए हैं तो उनको एक लिस्ट तैयार करनी होती है या उनकी सूचना को आपकी ओपैक में शामिल करते हैं, शामिल किया जाता है। ओपैक जैसा कि हम जानते हैं ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग है, जिसके माध्यम से लाइब्रेरी के कलेक्शन की सारी सूचनाएँ संग्रहित ग्रहण की जाती हैं और हम उनको एक्सेस भी कर सकते हैं। तो प्रसूचीकरण का साधारण सा अर्थ है कि जो भी ई संसाधन हमने खरीदे हैं या सब्सक्राइब किए हैं तो उनको उस ओपैक में उस सूचना को शामिल करना है और जो लाइब्रेरी की वेबसाइट पर या आपके संबंधित इंस्टीट्यूशन की वेबसाइट पर भी उपलब्ध कराई जा सकती है। अनुरक्षण, ई संसाधनों के प्रबंधन का सबसे महत्वपूर्ण एक पक्ष और है जिसको अनु, अनुरक्षण कहते हैं। ई संसाधनों के लिए अनुरक्षण एक महत्वपूर्ण विषय है। ग्रंथालय के कर्मचारी ई संसाधनों का अनुरक्षण करते हैं। कर्मचारी यह सुनिश्चित करते हैं कि सशुल्क ई संसाधनों को संस्था के इंटरनेट प्रोटोकॉल पर अभिगम किया जा सके। कुछ ई संसाधनों को उपयोक्ता के नाम एवं पासवर्ड के द्वारा देखा जा सकता है। कर्मचारी प्रशिक्षण तथा उपभोक्ता शिक्षा, ई संसाधनों के प्रबंधन में एक और महत्वपूर्ण पहलू है कर्मचारी प्रशिक्षण तथा उपभोक्ता शिक्षा।
यह क्या है? कर्मचारियों को ई संसाधनों से सूचना को अभिगम करने, खोजने तथा पुनः प्राप्ति कार्य में प्रशिक्षित करना होता है, यानी उनकी ट्रेनिंग दी जाती है। ग्रंथालयों द्वारा उपयोक्ता शिक्षा कार्यक्रम चलाने की आवश्यकता है, जिससे उपयोक्ता को सिखाया जाए कि ई संसाधनों का उपयोग कैसे किया जाए तथा उपयोक्ता के बीच ई संसाधन या ई संसाधनों के उपयोग को कैसे बढ़ाया जाए। इसका सीधा सा अर्थ यह है कि आपकी लाइब्रेरी का जो स्टाफ है, आपकी लाइब्रेरी के जो कर्मचारी हैं, उनको ई संसाधनों के विषय में, उनके प्रयोग के विषय में, उनको कैसे एक्सेस किया जाए, उनको किन-किन माध्यमों से एक्सेस कराया जा सकता है, यह सारी ट्रेनिंग आपके लाइब्रेरी के कर्मचारी या कर्मचारियों को देने की आवश्यकता होती है। अभी लाइब्रेरी ही सुनिश्चित करती है। जैसा कि अपनी पिछले स्लाइड में हमने जाना कि कुछ लोग स्किल्ड होते हैं, कुछ कर्मचारी स्किल्ड होते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों के विषय में पहले से ही ज्ञान रखते हैं, लेकिन अगर आपकी लाइब्रेरी में इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों को जानने वाला एम्प्लॉय कम है या वाले एम्प्लॉय कम है, तो हम लाइब्रेरीज क्या करती हैं कि उनको ट्रेनिंग उपलब्ध कराती हैं, जिससे ई संसाधनों की सूचना, ई संसाधनों का माध्यम, ई संसाधनों के प्रकार के बारे में जाना जा सकता है। अब हम ई संसाधनों के वर्ग के बारे में जानेंगे। ई संसाधनों के वर्ग निम्न प्रकार से हो सकते हैं, जैसे कि ई सामयिकियां, जिनको जर्नल्स कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक पुस्तकें, इलेक्ट्रॉनिक डाटाबेस, ई प्रतिवेदन, ई शोध ग्रंथ एवं लघु शोध प्रबंध संस्थागत स्थल। यह ई संसाधनों के वर्ग हैं। जैसा कि जर्नल्स हमने बात की थी, ई जर्नल्स जो होते हैं इलेक्ट्रॉनिक जर्नल्स होते हैं, ई पुस्तकें होती हैं, डाटाबेस, डाटाबेस, ई डाटाबेस क्या है? एक डाटाबेस में बहुत सारे जर्नल्स हो सकते हैं, बहुत सारी ई पुस्तकें हो सकती हैं। ए ई जर्नल्स, ई जर्नल्स जैसा कि उसका स्वरूप जो है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होता है, भौतिक फॉर्म में नहीं होता, भौतिक स्वरूप नहीं होता, उसका इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म होता है। ऐसे ही ई पुस्तकें होती हैं, ई प्रतिवेदन होते हैं, ई न्यूज़पेपर्स हो सकते हैं, ई शोध ग्रंथ तथा ई लघु शोध प्रबंध हो सकते हैं। आप देखिए ई सामयिकी का उदाहरण आपके सामने है। प्रतियोगिता दर्पण का यह उदाहरण दिया गया है, बहुत ही प्रसिद्ध सामयिकी है ये, इसका यह इलेक्ट्रॉनिक स्वरूप है। ई संसाधनों के वर्ग में इसके लाभ की भी बात करेंगे, जैसे कि ई सामयिकियों के लाभ के विषय में हम बात करते हैं। इन्हें किसी भी स्थान तथा किसी भी समय अभिगम किया जा सकता है। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक जर्नल है, उसको किसी भी स्थान से किसी भी समय हम अभिगम किया जा सकता है। अभिगम का अर्थ है उसको एक्सेस किया जा सकता है, उससे संबंधित सूचना प्राप्त की जा सकती है। विषय वस्तु सूचक मुख्य शब्दों का प्रयोग करके आकस्मिक ढंग से खोज कर सकते हैं। कोई भी शब्द जो आपको जानकारी में है और आप चाहते हैं कि उस ई सामयिकी में, इलेक्ट्रॉनिक जर्नल में आपको वह सूचना खोजना है, तो तत्काल उसको आप खोज सकते हैं और कम समय में। अतिरिक्त विषय वस्तु उपलब्ध होती है जो कि मुद्रित में प्रायः उपलब्ध नहीं होती है। तो इलेक्ट्रॉनिक सामग्री में अतिरिक्त विषय वस्तु आपको मिल सकती है और जो मुद्रित सामग्री है उसमें यह प्रायः कम होती है। भंडारण तथा जिल्द शासी की आवश्यकता नहीं रहती है। आपको इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों को, इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल को भंडारण करने की आवश्यकता नहीं है, ना कि उसकी जिल्द साजी करने की आवश्यकता है। लाइब्रेरीज में हम देखते हैं कि किताबों को जिल्द साजी की जा सकती है, उनको जिल्द साजी की जाती है क्योंकि उनको सुरक्षित रखने की एक प्रक्रिया है, एक सुरक्षित रखने का एक कार्य है। भंडारण के लिए भी एक स्थान की आवश्यकता होती है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक जर्नल्स में, इलेक्ट्रॉनिक सामग्री में ऐसा बिल्कुल नहीं है। वर्तमान के साथ साथ पिछले अंकों को भी हम देख सकते हैं। वर्तमान के अंकों को तो देख ही सकते हैं, हम पिछले अंकों को भी देख सकते हैं। ई संसाधनों के वर्ग में सबसे महत्वपूर्ण अगर कोई संगठक है तो वह है ग्रंथालय संघ, जिसको हम कंसोर्शिया भी कहते हैं। धन की बचत के लिए ग्रंथालय किसी संघ के माध्यम से भी ई जर्नल्स उपलब्ध कराते हैं। इस दृष्टिकोण में पुस्तकें उपलब्ध कराने और जर्नल्स को साझा करने के लिए ग्रंथालय किसी सहकारी संस्था, एसोसिएशन संचार तंत्र अथवा किसी सहकारी संगठन का गठन करते हैं। कंसोर्शिया क्या है, ग्रंथालय संघ क्या है, इसको हम समझने की चेष्टा करते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि लाइब्रेरीज में बजट का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी समस्या है। लाइब्रेरीज के पास आजकल बजट कम रहता है और उनकी डिमांड अधिक रहती है। उनकी डिमांड मीन्स मटेरियल की डिमांड ज़्यादा होती है, रिसर्च मटेरियल की डिमांड ज़्यादा होती है। तो उसके लिए लाइब्रेरीज ने क्या किया कि एक कंसोर्शिया का निर्माण किया है। और कंसोर्शिया क्या करते हैं कि जो भी बड़े-बड़े सप्लायर्स हैं, पब्लिशर्स हैं, उनसे नेगोशिएट करते हैं और ई जर्नल्स को, ई डेटाबेसेस को कम रुपए में, कम पैसे में जो है बहुत सारी लाइब्रेरीज को उपलब्ध कराते हैं। जैसे जैसे इसके बहुत सारे उदाहरण हो सकते हैं, जैसे डेलकॉन इलेक्ट्रॉनिक ग्रंथालय कंसोर्टिया या UGC Infonet digital library consortia. ये कंसोर्टिया के बड़े उदाहरण हैं जो कम पैसे में, कम बजट में बहुत सारी लाइब्रेरीज को ई संसाधन उपलब्ध कराते हैं। तो हमने इस प्रक्रिया में ये जानने की चेष्टा की कि ई संसाधनों के कौन-कौन से वर्ग हैं, ई संसाधनों के कौन-कौन, उन वर्गों के क्या-क्या प्रकार हैं, क्या-क्या, और उन वर्ग में जो सामग्रियां शामिल हैं, जैसे कि जर्नल्स की बात की, ई जर्नल्स की बात की, उनके क्या-क्या लाभ हैं। और इन ई संसाधनों के वर्ग में जो सबसे महत्वपूर्ण बात हुई, वह बात हुई ग्रंथालय संघ की, ग्रंथालय कंसोर्टिया की। ग्रंथालय कंसोर्टिया के बारे में हम सभी ने जाना कि यह लाइब्रेरीज को कम पैसे में, कम बजट में बहुत अधिक मटेरियल, बहुत अधिक ई संसाधन उपलब्ध कराने में अपना रोल प्ले करते हैं, अपनी भूमिका अदा करते हैं। धन्यवाद।